So hello everyone, आप लोगों में जो भी students University of Calcutta BCOM semester 3 में हो, आप ये समझ नहीं पा रहे हो कि भाईया मेरा taxation का syllabus क्या है, आप हमको ये बता दीजे, हम पढ़ाई start कर लेंगे भाईयों मैंनों University of Calcutta ने पहली बार semester 3 में taxation के syllabus को introduce किया है University ने सही किया या गलत किया, ये तो आप comment करके बता ना, मैं आपको अग्तम प्यार से छोटे से वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि University of Calcutta BCOM semester 3 CCF का taxation का syllabus में क्या का topic पढ़ना है, तो भाई, आपको मैं एक word में बताता हूँ, आपको पांचो head of income पढ़ना है income from salary, profit against from business and profession, income from capital gain, ठीक है, income from house property, और income from other source, ये पांच आपका chapter हो गया, और ये first chapter जो है, उसमें theory है, और उसमें एक और part है, residency status, clear, और second unit जो आपका है, उसमें भी theory है, section 10 का, exemption वाला, और उसमें भी एक चोटा सो conceptual part है, agriculture income, बस इतना ही, आपका syllabus है भाई, तो इतना प्यारा सब वीडियो में, आपके भाई ने आपका syllabus बता दिया, तो भाईयों और बैनों, अगर आप अभी भी University of Calcutta semester 3 में, कहीं भी classes join नहीं कियो, तो you can join our classes also, मेरा number note करिये, 987441152, सिर्फ 2000 रुपया में, all subject, उसमें भी installment, 1000 देके join कर लो, बागी पैसा बाद में देते रहना, औ जखो न, इतना सुन्दर सुन्दर study material तुमारे भाई ने बनाया है, तो ये सब भी तो मिलेगा न, चलो, वीडियो को share करी और चैनल को subscribe करी, जल्दी